महाराश राजी का शहर नागपूर भारत देश के मध्धि में इस्थित है संतरे की नगरी की नाम से प्रसिद नागपूर ब्रह्मा कुमारी शुर्य विश्विद्याले की मुख्य संचालिका की रूप में आदर्निय रजनी दीदीजी निमित है रजनी दिदी जी का जन्म सन 1964 में एवत माल महाराश में हुआ बचपन से आप भक्ती में विशेश रूची रखती रही है आप ममतमय, प्रेम सुरूपा, सरल्चित, निर्मल आत्मा है इश्वर की खोज में आपको सन 1980 में परमात्मा का परिशे प्राप्थ हुआ एक साल के अंतराल में सन 1981 में संस्था के मुख्याले माउंट आभों में अव्यक्त बाप दादा से इश्वरी ये मिलन आपने मनाया बाप दादा से यों दादियों से विशेश वर्दान प्राप्त करके तुरंत ही आपने अपना जीवन इश्वरी सेवा में समर्पित कर दिया सन 1982 से नागपुर में आदार्णिय पुष्पादीदी जी के साथ रहते हुए पूरे विधर्ब छेत्र के इश्वरी सेवाओं की कारूबार समहलती रही है नागपुर में इश्वरी संदेश देते हुए वेभेन कारिक्रमों का आपने सफल आयोजन किया आदार्णिय पुष्पादीदी जी के स्रेष्ठ संकल्प से 2014 में विश्व शांती सरूवर का भोमी पूजन आदार्णिय रतन मुहिनी तादी जी के हस्त कमलों से हुआ विश्व शांती सरूवर के अड़ूटोरियम में 1,749 लोगों के बैठने की व्यवस्था है इसके अलावा 3 सेमिनार हॉल्स में 1,000 लोगों के बैठने की व्यवस्था है सन 2018 में विश्व शांती सरूवर का भवे उद्धाटन संपन हुआ दीदी जी के नेक्त्रतु में 50 से अधिक सेवा केंद्र, तेन सो गीता पाट्शा लाओं में 15,000 से अधिक विद्यार थे, ज्यान योकी पालना प्राप्त करें।